हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग अगेन। कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार जल्दी से कनेक्ट हो जाइएगा, फिर उसके बाद जितनी भी चीजें हैं उसको हम यहाँ पर क्या करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि कल मैंने आप लोगों को बताया था कि आज हम जो MCQ करने वाले हैं वो जो हमारे जितने भी मेजर टेम्पल हैं जहां से MCQ बनते हैं उन सभी पर आज हम पढ़ने वाले हैं। तो फटाफट से एक बार जल्दी से कनेक्ट हो जाओ और उसके बाद अपना जो पेन कॉपी है वो लेकर के बैठ जाइएगा। जितनी भी चीजें आज आप लोगों की टेम्पल से होने वाली हैं उन सभी को मैं यहां पर आप लोगों के लिए डिटेल में डिस्कशन करूंगा। आराम से बैठ जाएं, तसल्ली को साथ लेकर के बैठे, ठीक है। कभी आप बैठ जाओ और फिर तसल्ली आपके साथ ना रहे, तो तसल्ली जो है होना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर स्वीटी शर्मा, राहुल वर्मा, प्रीति वर्मा, चटक बनारसी, पप्पू, डब्लू, तो सभी को गुड मॉर्निंग है, सभी गुड मॉर्निंग बोल रहे हैं। तो बाकी जो मेरे साथी हैं तो एक बार रेखा कुमारी, ठीक है, good morning, good morning, good morning again आप लोगों की। वैसे हमारी एक बार सुबह छह बजे हो जाती है। मैं के एल एन के गुड मॉर्निंग है, रोहित गुड मॉर्निंग है, ठीक है, रितिका गुड मॉर्निंग है। आ, रितिका काफी दिन बाद आपका मैसेज आया, शायद आप या तो ऑफलाइन देख रहे होंगे या फिर आप, क्योंकि मैंने काफी दिन बाद पढ़ा। आ, पुष्कर जी, स्मार्ट बॉय, अंकित यादव, नीलंबर, अंजू रानी, क्या बात है, ठीक है, महिमा, ठीक है, सेफाली। तो जल्दी से एक बार आ जाओ, सभी लोग कनेक्ट हो जाओ। और मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, तो ध्यान से अगर हम पढ़ेंगे आगे तो यहां पर ये मैराथन क्लास है, शाम को कितने बजे होगी? नौ बजे होगी, ठीक है। कम से कम आप लोगों की जो है नौ बजे से तीन बजे तक चलेगी, तो अपना डेटा वेटा बचा करके रखना, ठीक है। तो शाम को नौ बजे शुरू होगी क्लास और कितने बजे तक चलेगी? तीन बजे तक चलेगी, ध्यान रखिएगा। तो ये है मेरे दोस्तों नौ बजे, और नौ बजे से आप लोगों की कितने बजे तक? तीन बजे तक चलेगी, मतलब छह घंटे आप लोगों की क्लास चलेगी। क्वेश्चन जो होंगे वैसे दो सौ होंगे, लेकिन अगर सही मायने में बात करूं तो दो सौ क्वेश्चन के कितने ऑप्शन मिलेंगे आप लोगों को? तो दोस्तों एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन है आपके पास, तो टोटल आठ सौ ऑप्शन आपके पास होंगे और एक ऑप्शन पे हम दो बातें कम से कम डिस्कस करेंगे। तो यहां पर आप लोगों का जो है दोस्तों कम से कम सोलह सौ आप लोगों को चीजें पता लगने वाली हैं। पूरा का पूरा अपडेटेड पैटर्न पर होगा, मतलब जैसा exam में पूछे जा रहे हैं उससे रिलेटेड मैं यहां पर आप लोगों को बीस टॉपिक कवर कराऊंगा, जिसमें एक टॉपिक से दस प्रश्न होंगे, ठीक है। जैसे सपोज दस प्रश्न मैंने डैम के ले लिए, दस प्रश्न मैंने गवर्नमेंट स्कीम के ले लिए, उस तरह की चीजें मैं आज रात को आपको कराने वाला हूं। तो रात को नौ बजे हर किसी के exam के लिए क्या है, ये काफी important आप लोगों का होने वाला है, ठीक है। चलिएगा, तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो सारी की सारी चीजें हैं जो आप लोगों को यहां पे मैंने बता दी है, डिस्कस कर दिया है आप लोगों के साथ में।
चलो आगे की बात करेंगे दोस्तों, तो यहां पर अगर आप लोगों को किसी भी exam की आप तैयारी कर रहे हैं, एक प्रॉपर वे में आपको तैयारी करनी है, प्रैक्टिस करनी है, तो मेरे साथ में यूट्यूब पर और ऐप पे जुड़े रहें। लेकिन अगर आपको प्रॉपर वे में अपना सिलेबस पूरा करना है, सारी चीजें आपको करनी है ए टू जेड, ए से लेकर जेड तक, तो दोस्त आप लोग SSC exam सेलेक्ट करके Subscription ले सकते हैं, जहां पर आपको एक साल का Subscription मिलेगा 5400 में, और जहां पर आप लोगों को कोड लगाना है GC10। इसके अलावा आप अगर किसी दूसरे अन्य किसी exam की भी तैयारी कर रहे हैं तो उन सभी के लिए भी आपका क्या है दोस्तों, GC10 कोड को आप यूज कर सकते हैं। साथ ही के साथ जो फ्री क्लासेस हमारी चलती हैं ऐप पर, उसके लिए भी आपको GC10 use कर सकते हैं। चलिएगा आगे बात करेंगे, तो ये अनअकैडमी की लर्निंग ऐप है, जहां पर आप लोगों के लिए मैं अगले तीन दिन का शेड्यूल आपको बता देता हूं। आपकी जो क्लास होगी वो एक बजे, जो कि चल ही रही है, आज भी एक बजे है। तो आज तो मैं लगभग 40 क्वेश्चन कराऊंगा आपको, जो daily कराता हूं। तो मंडे टू फ्राइडे यहां पर मैं आप लोगों को daily 40 क्वेश्चन कराता हूं, ठीक है। सैटरडे कल होगा, तो कल एक आपका वीकली टेस्ट होगा तीन घंटे का, मतलब इस पूरे वीक में जितना भी हमने पढ़ा, जहां भी पढ़ा, तो उन सभी का एक वीकली टेस्ट होगा तीन घंटे का, जो कि कल होगा। टाइम सेम रहेगा एक बजे। उसके बाद आएगा मेरे दोस्तों संडे, तो इस बार संडे को आपका एक बजे मेरे दोस्तों क्या है, दिसंबर 2019 के जो 300 current अफेयर के क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 सॉरी दिसंबर 2020 के जो current अफेयर के क्वेश्चन है 300, उनका टेस्ट होगा आप लोगों का ऐप के ऊपर ही। तो आपको क्या करना है, इसको डाउनलोड कर लेना। क्लास में एनरोल करने के लिए अगर कोड मांगता है तो कोड लगा दीजिएगा GC10, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, ध्यान रख लेंगे। SSC Exams में Gaurav Chaudhary सर्च करके फॉलो कर लेंगे। तो ये आने वाले तीन दिन जो हमारा फ्राइडे है, सैटरडे है, संडे है, उसका आप लोगों का शेड्यूल है। आगे बात करते हैं तो दोस्तों इस तरह से आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा जो मैंने बताया, GC10 फॉलो बटन, ये सब कुछ, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन को शुरू कर लेते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो सारी चीजें आपको पता लग गई हैं, ओके। उसके बाद हम शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से, और पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने क्या है उसको देख लीजिएगा। मैं उठा लेता हूं पेन पीला। दोस्तों विष्णुपुर मंदिरों का समूह किस राज्य में स्थित है? तो जो विष्णुपुर मंदिरों का समूह है वो मेरे दोस्तों किस राज्य में है, तो जल्दी से बता देंगे। उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है या वेस्ट बंगाल है? आंसर कर दीजिएगा एक बार फटाफट से। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं, तो जल्दी से एक बार बता देंगे। जो विष्णुपुर हमारा मेरे दोस्तों क्या है, ग्रुप ऑफ Temples है, उसके बारे में मैं आप लोगों की बात कर रहा हूं, ठीक है। बेसिकली ये जगह का नाम है मेरे दोस्तों, बहुत बढ़िया। तो यहां पर देखिएगा कुछ लोग बिहार बता रहे हैं, कुछ लोग उत्तराखंड बता रहे हैं। दोस्त ये जो आंसर बनेगा वो बनेगा वेस्ट बंगाल। क्या बनेगा? वेस्ट बंगाल, मतलब पश्चिम बंगाल यहां पे आंसर बनेगा। तो जो विष्णुपुर ग्रुप ऑफ Temples है, अगर जो मेरे साथी यहां पर वेस्ट बंगाल से होंगे तो उनको मैं बता दूं कि ये जो बिष्णुपुर है ना आप लोगों का, ये जगह का नाम है, टाउन तो है आप लोगों का वेस्ट बंगाल के अंदर। तो बिष्णुपुर ग्रुप ऑफ टेम्पल्स मेरे दोस्तों कहां पर है? वेस्ट बंगाल के अंदर है। लेकिन साथ ही में अगर मैं आप लोगों से बात करूंगा तो इसको हम क्या बोलते हैं, जोर मंदिरों का, जो जोर मंदिर आप लोगों के हैं, इसको हम ये भी बोलते हैं कि temples, group of Jor temples, group of Jor temples या जोर के नाम से भी हम इसको जानते हैं, ठीक है। तो ये मेरे दोस्तों कहां पर मिलेगा? वेस्ट बंगाल के अंदर मिलेगा। देखिएगा जब भी हम वेस्ट बंगाल की बात करेंगे तो वेस्ट बंगाल की कैपिटल क्या है आप लोगों की? है कोलकाता। क्या है दोस्तों? कोलकाता, ठीक है। और कोलकाता कौन सी नदी के किनारे है सर? कोलकाता हुगली नदी के किनारे है। उसके बाद हम बिहार की बात करेंगे तो मेरे दोस्तों बिहार में जो बोध गया टेंपल है, महाबोधि टेंपल, आप लोगों को पता होगा, जो बिहार का महाबोधि टेंपल है वो यूनेस्को हेरिटेज साइट के अंदर आता है। उसके बाद करेंगे उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में मेरे दोस्तों बनारस के अंदर काशी विश्वनाथ, कौन सा? काशी विश्वनाथ काफी फेमस टेंपल है, जिसका निर्माण मेरे दोस्तों अहिल्याबाई होलकर, जो देवी अहिल्याबाई होलकर हैं इंदौर वाली मेरे दोस्तों, उन्होंने उसका निर्माण करवाया था। और अगर मैं बात करूंगा हमारा छोटा चारधाम, छोटा चारधाम कौन सा? के बी जी वाई, कब गया? तो केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, ये छोटा चारधाम है हमारा, जो कि मेरे दोस्तों कहां पर है? उत्तराखंड के अंदर है। तो ये सारी चीजें आप लोगों को आई थिंक क्लियर हो गई होंगी। अब आपका कर्तव्य बनता है कि इन सभी स्टेट के सीएम का नाम बताना। आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर। 18वीं शताब्दी में केदारनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण किसके द्वारा किया गया था? देखो ध्यान से समझेंगे, 18वीं शताब्दी है, केदारनाथ मंदिर है का पुनर्निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो आदि गुरु शंकराचार्य मेरे दोस्तों, कनिष्का के द्वारा, नरसिंह देव प्रथम के द्वारा या देवी अहिल्याबाई होलकर के द्वारा। यहां पर क्वेश्चन है, मार्क करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिएगा यहां पर अगर हम बात करेंगे तो यहां पर क्या है, आदि गुरु शंकराचार्य, कनिष्का है मेरे दोस्तों, नरसिंह देव है या फिर देवी अहिल्याबाई होलकर है। तो बहुत बढ़िया, यहां पर बहुत बढ़िया। चलिएगा, लाइक वाइक आप लोगों ने नहीं किया। देखिएगा यहां पे नीलम का आंसर आ रहा है क्या? आदि गुरु शंकराचार्य। तो आदि गुरु शंकराचार्य जो है आप लोगों का बिल्कुल सही आंसर है। यहां पर आंसर क्या बन जाएगा? आदि गुरु शंकराचार्य। दोस्तों केदारनाथ मंदिर कहां पर है? तो केदारनाथ मंदिर हमारा उत्तराखंड के अंदर है, सभी लोग जानते हैं कहां पर है, उत्तराखंड के अंदर है। और उत्तराखंड के अंदर होने के साथ साथ मेरे दोस्तों ये कौन सी रिवर के किनारे पर है? तो दोस्तों ये हमारी जो है रिवर मंदाकिनी, कौन सी मेरे दोस्तों? मंदाकिनी जो हमारी रिवर है उसके किनारे पर आप लोगों का जो है केदारनाथ मंदिर आप लोगों को मिलेगा। तो केदारनाथ मंदिर है, मंदाकिनी रिवर है आप लोगों की, 18वीं शताब्दी का मंदिर है, आदि गुरु शंकराचार्य। तो आदि गुरु शंकराचार्य ने उसको 18वीं शताब्दी में क्या करवाया था, उसका पुनर्निर्माण करवाया था। ये चीजें आप लोगों को ध्यान में रखने हैं, ठीक है। चलिएगा, ओके चटक बनारसी जी सबसे पहले आपने दिया, कोई बात नहीं, वो मिस हो जाता है, ठीक है, चलेगा, सबको मौका देना चाहिए, अच्छी बात है। देखो अगला क्वेश्चन है, important है, मार्क कर लेंगे, क्वेश्चन नंबर थ्री है, ठीक है। बाद में अगर हम बात करेंगे नॉर्मली, ठीक है, तो इसमें जो सारी की सारी चीजें अगर हम बात करेंगे तो ये सारे की आंसर, ओके ओके, कोई बात नहीं सीखा जी, टेंशन ना लीजिएगा, तो ये ध्यान रखिएगा और क्लास को बाद में जरूर देख लीजिएगा। स्वर्ण मंदिर इनमें से किस तालाब के बीच स्थित है? The golden temple is situated between which of these ponds? तो उरी पॉन्ड है, गोल्डन पॉन्ड है, सुर सरोवर है या फिर गोल्डन सरोवर है? आंसर कर देंगे मेरे दोस्तों, जल्दी से बता दीजिएगा दोस्तों। अगर आपसे पूछा जाएगा उरी पॉन्ड है मतलब उरी तालाब है, ठीक है, गुल गोल्डन पॉन्ड है या फिर आप लोगों का सुर सरोवर है या फिर गोल्डन सरोवर है, आंसर कर देंगे फटाफट से। तो दोस्तों देखो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो इसमें आप लोगों का जो आंसर बनेगा डेट is स्वर्ण सरोवर, ठीक है, हम उसको ना तालाब नहीं बोलते, ठीक है, इसलिए बी ऑप्शन गलत हो जाएगा। तो गोल्डन सरोवर, स्वर्ण सरोवर आप लोगों का जो है, जो हमारा स्वर्ण मंदिर है दोस्तों, अगर हम बात करेंगे तो गोल्डन टेम्पल कहां पर है सर? सभी को मालूम है गोल्डन टेम्पल है दोस्तों अमृतसर में। कहां पर है दोस्तों? अमृतसर में। और अमृतसर को किसने बसाया था सर? अमृतसर को बसाया था गुरु रामदास जी ने। किसने बसाया था? गुरु रामदास जी ने बसाया था। अमृतसर के अंदर एक और मंदिर बड़ा फेमस है, तो वो हमारा नाम है दुर्गियाना टेम्पल। कौन सा टेम्पल दोस्तों? दुर्गियाना टेम्पल। तो जो दुर्गियाना टेम्पल है वो भी अमृतसर के अंदर है, गोल्डन टेम्पल भी अमृतसर के अंदर है। गोल्डन टेम्पल कौन से गुरु जी के नाम पर है? तो श्री गुरु हरमिंदर साहिब जी के नाम पर, ठीक है, याद रखेंगे इस चीज को, और आंसर बन जाएगा गोल्डन सरोवर। तो चीजें क्लियर हो रही है आप लोगों को, बहुत बढ़िया। तो चीजें आप लोगों को जो है क्लियर हो रही है, आंसर करते जाइएगा फटाफट से। ओके, गुरु रामदास जी, शानदार। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फटाफट से, <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा जो आपका एक हमारा सरना, जो आपका बसवेश्वर टेम्पल इज लोकेटेड, सरना बसवेश्वर मंदिर भारत के किस राज्य में है? तो ये जो सरना बसवेश्वर मंदिर है यह भारत के कौन से राज्य में है सर? आंध्र प्रदेश में है, कर्नाटक में है, केरला है, तमिलनाडु है। आंसर कर दीजिएगा। मतलब ये जो क्वेश्चन है आप लोगों के, ये सारे के सारे जो अपकमिंग एग्जाम्स है आप लोगों को, उनमें ध्यान में रख करके ये सारे के सारे questions बनाए गए हैं, ठीक है। तो उसको थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे, नहीं आंसर आ रहा कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों को क्या करना है यहां पर सीखने को पे ध्यान देना है। तो दोस्तों आंसर बनेगा कर्नाटक। आप लोगों का आंध्र प्रदेश तमिलनाडु बोल रहे हो तो आंसर क्या बनेगा? कर्नाटक बनेगा, ठीक है। तो आंसर जो बनेगा दोस्तों कर्नाटक बनेगा, ध्यान रखिएगा। कुछ लोग आंध्र प्रदेश लगा रहे, तमिलनाडु कैसे? अच्छा देखो डिलीट भी कर रहे हैं आंसर लगा करके।
डिलीट भी कर रहे हैं, ठीक है। तो मतलब आंसर ये आ, मुझे बता दो, ठीक है, चलिएगा। सर ये क्वेश्चन न्यू लग रहे हैं। हाँ तो मोनिका जी नए क्वेश्चन भी तो आते हैं, वरना तो फिर अगर एक ही जैसी चीजें होती रहती हमेशा तो बंदा एक ही बार ना पढ़ लिया करता, ठीक है। बताओ मुझे, ठीक है। तो ये आप लोगों का क्या है, अगर एक ही मतलब जैसी चीजें आपको हमेशा मिलने लगती, ठीक है, तो फिर आप लोगों का क्या है, तो चीजें नई भी तो होती है ना, चाहे gk ही क्यों ना हो, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं आप लोगों को ध्यान में रखनी है, ओके। आप लोगों को मैंने, अब आप लोग मेरे से बोलोगे कि सर ये कहां से आया, तो लगभग अब से डेढ़ महीना पहले मैंने आप लोगों को ना एक हॉस्पिटल के बारे में बताया था, डेढ़ या दो महीना पहले बताया था, कोरोना के टाइम पर एक हॉस्पिटल के नाम पे बताया था, मतलब वो सरना बसवेश्वर हॉस्पिटल के बारे में बताया था। तो मुझे फिर ऐसा लगा कि नाम पे मंदिर भी पूछा जा सकता है क्योंकि मंदिर भी है उस नाम पर, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखेंगे, तो आपका आंसर जो बन जाएगा कर्नाटक बन जाएगा। क्लियर हो गई मेरी चीजें। अच्छा, अगर कोई आपसे ये पूछने लगे मेरे दोस्तों हम्पी चैरियट कहां पर है, जो हमारा हम्पी है, हम्पी चैरियट कहां पर है बताएंगे जल्दी से, ठीक है। हम्पी चैरियट कहां पर है बता सकते हैं दोस्तों। आंध्र प्रदेश की जब भी हम बात करेंगे तो तिरुपति बालाजी, जो तिरुपति बालाजी है वो कहां पर है, आंध्र प्रदेश के अंदर है। दोस्तों केरल की बात करेंगे, पद्मा स्वामी टेंपल, जो पद्मा स्वामी टेंपल है आप लोगों का, कौन सा, पद्मा स्वामी टेंपल, ये हमारा केरल के अंदर है। और दोस्तों मॉन्यूमेंट ऑफ महाबलीपुरम, कौन सा मेरे दोस्तों, monument of Mahabalipuram that is in Tamil Nadu. जो आप लोगों का महाबलीपुरम है वो तमिलनाडु के अंदर है। इस चीज को आप लोगों ने ध्यान रखना है, और चूंकि आप लोगों का क्या है, important है, ध्यान रखेंगे। अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन आ जाएगा, दिलवाड़ा जैन मंदिर मेरे दोस्तों किस राज्य में स्थित है, in which state is the Dilwara Jain temple located. तो ये जो दिलवाड़ा जैन टेम्पल है मेरे दोस्तों, ये कहां पर लोकेटेड है, मध्य प्रदेश के अंदर है, राजस्थान के अंदर है, झारखंड के अंदर है, या फिर उड़ीसा के अंदर है। इसका आंसर कर दीजिएगा फटाफट से, बहुत बढ़िया, ठीक है, चलिएगा। तो दोस्तों ये सभी को मालूम है, जैसा कि मैंने कई बार पहले भी बताया है कि भैया दिल बड़ा, दिल बड़ा किसका, जिसका दिल बड़ा वो राज करेगा मेरे दोस्तों, ठीक है, जिसका दिल बड़ा वो राज करेगा। तो दिलवाड़ा जैन मंदिर जो है वो कहां पर है, ये हमारा राजस्थान के अंदर है, और सभी लोग आप लोग कर रहे हैं आंसर, बहुत बढ़िया, ठीक है, राजस्थान में। चलो राजस्थान की थोड़ी सी अगर हम बात करते हैं तो राजस्थान के अंदर दो चीजें आप हमेशा ध्यान रखिएगा। एक तो आप लोगों को याद रखना है मेरे दोस्तों, जो हमने मैंने थोड़े दिन पहले आप लोगों को कुछ सोलर पावर प्लांट पढ़ाए थे, तो उसमें एक सोलर पावर प्लांट था मेरे दोस्तों फलोदी। कौन सा, फलोदी। तो जो फलोदी सोलर पार्क है वो भी राजस्थान के अंदर है। और मेरे दोस्तों धीरूभाई अंबानी, कौन सा, धीरूभाई अंबानी जो है वो भी हमारा राजस्थान के अंदर है।
तो दोनों सोलर पार्क हो गए। चलिएगा उसके बाद अगर हम महा, मध्य प्रदेश की बात करेंगे तो दोस्तों महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग, कौन सा? महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग उज्जैन के अंदर। और मेरे दोस्तों जो ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग है कहां पर? नर्मदा नदी के किनारे। तो ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग और महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग दोनों के दोनों आपको कहां मिलेंगे? मध्य प्रदेश के अंदर मिलेंगे। दोस्तों झारखंड की बात कर लेते हैं तो यहां पर मिलता है आप लोगों को वैद्यनाथ मंदिर। जो वैद्यनाथ, देखो वैद्यनाथ मत कर देना, वैद्यनाथ हिमाचल प्रदेश में चला जाएगा और ये वैद्यनाथ जो है ये आपका झारखंड में आ जाएगा। दोस्तों अगर आप लोगों से पूछा जाएगा जो सोन कोणार्क सन टेम्पल है, कौन सा मेरे दोस्तों? कोणार्क सन टेम्पल है, ये कहां पर मिलेगा? सर जी ये उड़ीसा में मिलेगा। चलिएगा आगे चलते हैं दोस्तों, किस पहाड़ी पर प्रसिद्ध माता वैष्णो देवी मंदिर स्थित है? तो माता वैष्णो देवी मंदिर सबको पता है कहां पर है, लेकिन अब पूछ रहा है कि पहाड़ी कौन सी है। तो डोगरी पहाड़ी है दोस्तों, त्रिकुट पहाड़ी है, पीर पांजाल रेंज है, या फिर सांबा पहाड़ी है। तो आंसर क्या करेंगे आप लोग बता दीजिएगा फटाफट से, ठीक है। तो यहां पर आप लोगों का आंसर क्या होगा? एक चीज देखिएगा, बैलेंस करके चलना चाहिए चीजों को, बैलेंस नहीं हो रही, लाइक कम है भाई, ठीक है। तो यहां पर आप लोग कुछ कह रहे हैं डोगरी डोगरी डोगरी, बहुत बढ़िया। दोस्तों अगर मैंने आपको बताया था कि कल डोगरी पहाड़ी पढ़ाया था मैंने आप लोगों को, मैंने कल जब डोगरी पहाड़ी पढ़ाया था तो उस पर क्या बताया था जल्दी से बता देंगे, ठीक है। तो देखो डोगरी तो यहां पे आंसर नहीं बनेगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा मेरे दोस्तों। ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा आपका त्रिकुट पहाड़ी। क्या बन जाएगा? त्रिकुट पहाड़ी, ठीक है। तो त्रिकुट पहाड़ी जो है वो हमारा आंसर बन जाएगा। माता वैष्णो देवी जो आप लोगों का कटरा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें आपको याद रखनी है। आंसर बनेगा मेरे दोस्तों त्रिकुट पहाड़ी। क्या बनेगा? त्रिकुट पहाड़ी। बिरला मंदिर है डोगरी में, बिल्कुल जस्ट ब्रेकिंग, कल बताया था ना आप लोगों को। अच्छा एक बात समझेंगे, देखो ध्यान से, यहां पर मैं एक चीज आप लोगों की थी, एक ट्रेन चलाई थी हमारी भारत सरकार ने, और उस ट्रेन का नाम क्या था सर? उस ट्रेन का नाम था ट्रेन 18। क्या नाम था दोस्तों? ट्रेन 18 था, जिसका नाम बदल करके बाद में भारत सरकार ने क्या कर दिया? वंदे भारत एक्सप्रेस कर दिया। क्या कर दिया दोस्तों? वंदे भारत एक्सप्रेस कर दिया। तो ये जो वंदे भारत एक्सप्रेस है, जब ये दिल्ली से कटरा तक के लिए चलाई गई, कहां से? दिल्ली से कटरा तक के लिए, तो ये दिल्ली से कटरा की दूरी कितनी देर में तय करेगी? तो मेरे दोस्तों दिल्ली से कटरा तक की दूरी का समय जो है वो आठ घंटे इन्होंने जो है लगाया है यहां पर इस ट्रेन के द्वारा। तो वंदे भारत ट्रेन जो दिल्ली से कटरा तक जाएगी आठ घंटे में पहुंचाएगी। अमित शाह ने मेरे दोस्तों इसका क्या किया था, इसको हरी झंडी दिखाई थी। तो जो हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह हैं उन्होंने हरी झंडी दिखाई थी। चलिएगा आगे बात करते हैं फटाफट से, भारत के किस मंदिर को ब्लैक पगोड़ा के नाम से भी जाना जाता है? लोटस टेंपल को, या फिर मैं बात करूंगा मीनाक्षी टेंपल को, सन टेंपल को या गोल्डन टेंपल को? तो ब्लैक पगोड़ा के नाम से किसको जाना जाता है? आंसर कर दीजिएगा एक बार फटाफट से, ठीक है। चलिएगा, बहुत बढ़िया, ये सारी की सारी चीजें हैं। तो इसमें आप लोगों का क्या है, लोटस टेंपल है, मीनाक्षी टेंपल है, सन टेंपल है या गोल्डन टेंपल है, आंसर करेंगे, ठीक है। तो बहुत बढ़िया, यहां पर देखिएगा जो ब्लैक पगोड़ा हम बोलते हैं मेरे दोस्तों, वो किसको बोलते हैं? सर सन टेंपल को बोलते हैं। ये सन टेंपल कहां पर है? कोणार्क के अंदर है दोस्तों, कोणार्क के अंदर है। कोणार्क कहां पर है? उड़ीसा का एक टाउन है ये आप लोगों का कोणार्क, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो ब्लैक पगोड़ा इसको भी हम बोलते हैं। अच्छा एक चीज और समझेंगे यहां पर, जो कोणार्क सन टेम्पल है वो कितने रुपए के नोट के पीछे है, जल्दी बता दीजिएगा क्योंकि नोट तो आपके पास है। तो कितने रुपए के नोट के पीछे है मेरे दोस्तों? ये जो गोल्डन टेम्पल है, तो अगर हम बोलेंगे तो गोल्डन टेम्पल जो है वो कौन सी सरोवर मिलती है गोल्डन टेम्पल पर? थोड़ी देर पहले पढ़ाया था, गोल्डन टेम्पल के बाहर कौन सी सरोवर है मेरे दोस्तों, तो जल्दी से उसका नाम बता देंगे, क्या नाम है सरोवर का। उसके बाद जो मीनाक्षी टेम्पल है दोस्तों, ये कहां पर है मीनाक्षी टेम्पल? ठीक है, एक मां कामाख्या टेम्पल है, तो मां कामाख्या टेम्पल कहां पर है और मीनाक्षी टेम्पल कहां पर है, ये फेमस है, जनरली पूछा जाता है, तो इसीलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं भैया मीनाक्षी टेम्पल बता दो कहां पर है। और दोस्तों ये जो लोटस टेम्पल है ये आप लोगों का वही है जो हमारा कौन सा मेरे दोस्तों दिल्ली वाला है, ठीक है। तो जल्दी से मीनाक्षी मंदिर के बारे में बताएं फटाफट से। मीनाक्षी मीनाक्षी मीनाक्षी, मां कामाख्या असम के अंदर है, मदुरई तमिलनाडु, बहुत बढ़िया, ठीक है, उड़ीसा। तो इसी तरह से चीजों को करिएगा, समझ करके करिएगा, ठीक है, रट्टा किसी चीज का नहीं मारना। तो ब्लैक पगोड़ा मेरे दोस्तों सन टेम्पल है, और सन टेम्पल कितने रुपए के नोट के ऊपर है? छोटा सा नोट है, बता दो एक बार, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो देखिएगा तुंगनाथ मंदिर भारत के किस राज्य में, किस शहर में स्थित है? तुंगनाथ मंदिर, तुंगनाथ टेम्पल चमोली में है मेरे दोस्तों, मंडी में है, या फिर चंबा में है, या फिर शिमला में है? तो बता सकते हो तुंगनाथ मंदिर कहां पर मिलेगा? चमोली में मिलेगा, मंडी में मिलेगा, चंबा में मिलेगा, या फिर मेरे दोस्तों कहां? शिमला में मिलेगा। जल्दी से बताओ। दस रुपए के नोट पर भैया कोणार्क का जो है पीछे दे रखा होता है दस रुपए, दस रुपए, दस रुपए, ओके। चलिएगा तो दोस्तों यहां पर आप लोगों को मिलेगा कहां पर? तुंगनाथ टेम्पल जो मिलेगा वो चमोली में मिलेगा। ये चमोली कौन से राज्य में है? अगर वो अभी राज्य पूछ लेता तो राज्य क्या बताते हैं आप लोग? चमोली के बारे में तीन से चार बार मैंने आपको पढ़ा रखा है, जल्दी से बता देंगे फटाफट से। ये चमोली जो डिस्ट्रिक्ट है कहां का डिस्ट्रिक्ट है?
तो चमोली डिस्ट्रिक्ट मेरे दोस्तों बहुत बढ़िया, अभी तक किसी हिमाचल का नहीं है, उत्तराखंड उत्तराखंड उत्तराखंड, ठीक है। चमा, जो चमोली है दोस्तों उत्तराखंड का है, चमोली डिस्ट्रिक्ट इन उत्तराखंड याद रखेंगे। तो तुंगनाथ टेंपल जो है वो आपका उत्तराखंड के अंदर है, याद रखेंगे। दोस्तों धोली गंगा कहां पर है? जो आप लोगों की धोली गंगा है, तो धोली गंगा भी हमारी उत्तराखंड के अंदर ही है, ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है। तो चमोली इन उत्तराखंड याद रखेंगे। मंडी मेरे दोस्तों, तो मंडी कहां पर है? हिमाचल प्रदेश के अंदर है। चंबा आप बता देंगे, शिमला आप बता देंगे कहां पर है। चंबा और शिमला का तो नाम ही इतना फेमस है, ठीक है, चलिएगा। उसके बाद मेरे दोस्तों सात पहाड़ियों के बीच कौन सा मंदिर है, जल्दी से बताएंगे। सिचुएटेड बिटवीन सेवन हिल्स, तो which temple is situated between seven hills? Venkateshwara मंदिर है, बृहदेश्वर मंदिर है, रंगनाथ स्वामी है या कांचीपुरम है? आंसर करिएगा फटाफट से, जल्दी से। बहुत बढ़िया, ठीक है। यूकेएचपी में कंफ्यूजन अनीता जी करते ही क्यों हो, जल्दी से मुझे बता दो आंसर इसका, ठीक है। तो जो आप लोगों का ये है इसके बारे में बता दो एक बार फटाफट से। ओके, कल बताया था आप लोगों को, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये जो which temple is situated between seven hills, शानदार आंसर आप लोगों का आ रहा है, बिल्कुल बहुत बढ़िया। गलत आंसर बता रहे हो सारे के सारे, ठीक है। वेंकटेश्वर टेंपल, तो जो हमारा वेंकटेश्वर टेंपल है, हमारा कौन सा मेरे दोस्तों, वेंकटेश्वर टेंपल, वेंकटेश्वर टेंपल जो है वो हमारा मेरे दोस्तों सात पहाड़ियों के बीच में है, तो सिचुएटेड बिटवीन सेवन हिल्स, ठीक है। अब आ जाओ ए पर वापस आ जाओ, ठीक है, चलिएगा। ओके, तो जो हमारा मेरे दोस्तों है, अगर हम बात करेंगे तो ये कहां पर है? वेंकटेश्वर टेंपल आंध्र प्रदेश के अंदर है, मालूम है ना, आंध्र प्रदेश के अंदर है, ठीक है। अच्छा, ये जो आप लोगों का अगर हम बात करेंगे बृहदेश्वर टेंपल है, ये कहां पर है आप लोगों का जो बृहदेश्वर मंदिर है, बताओ जल्दी से। कल पढ़ाया नहीं था बृहदेश्वर मंदिर आपको, तमिलनाडु के अंदर, ठीक है, तमिलनाडु के अंदर, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये जो है लॉर्ड शिवा का टेंपल है, बिल्कुल ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं फटाफट से। आप लोगों का जो है यहां पर सारी की सारी चीजें हैं। देखो ये आप लोगों का जो वेंकटेश्वर है वो आप लोगों का कहां पर है, सबको मालूम है, आंध्र प्रदेश में है। दोस्तों बृहदेश्वर टेंपल कहां पर है सर? तमिलनाडु में है, कावेरी नदी के किनारे है, याद रखेंगे, लॉर्ड शिवा का मंदिर है। रंगानाथ स्वामी टेंपल कहां पर है? ये भी तमिलनाडु के अंदर है। और दोस्तों ये जो आपका कांचीपुरम है ये भी तमिलनाडु के अंदर है। कल ही तो पढ़ाया था, कांचीपुरम, रंगानाथ स्वामी, ये सब कहां पर मिलेंगे? तमिलनाडु के अंदर मिलेंगे, ध्यान से, बहुत सही है सारा का सारा। इस तरह से चीजों को देखिएगा, ठीक है। गलत हुआ है कोई दिक्कत नहीं, याद रहेगा कम से कम। बृहदेश्वर टेंपल का अगर रिवर पूछ लिया तो बता दीजिएगा कावेरी रिवर है। बृहदेश्वर टेंपल कहां पर है? कावेरी रिवर पर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, श्रृंगेरी मठ किस स्थान पर स्थित है जिसे शंकराचार्य ने स्थापित किया था? बताएं जल्दी से फटाफट से। श्रृंगेरी मठ किस स्थान पर है जिसको मेरे दोस्तों शंकराचार्य जी ने स्थापित किया था? बताएंगे फटाफट से।
ठीक है, तो आंसर करेंगे यहां पर कन्याकुमारी है, रामेश्वरम है, कोची है या मंगलुरु, जो आप लोगों का क्या है, मंगलुरु है। जल्दी से बताएंगे श्रृंगेरी मठ कहां पर है। चलिएगा, अच्छा एक बात सुनो ध्यान, ध्यान से, पहले इस क्वेश्चन को बाद में करेंगे। भारत में टोटल मठ कितने हैं? भारत में टोटल मठ कितने हैं बताएंगे एक बार मुझे कि भारत में कितने मठ हैं, कितने मठ हैं भारत के अंदर, कहां पर कितने मठ हैं भारत में भाई? ठीक है, चार मठ है, ओके, कोई चार बता रहा है, चार मठ है, चार मठ है, चवालीस है, ओके, नौ है, बारह है, चार है। दोस्तों ध्यान से समझेंगे, भारत के अंदर लगभग लगभग मिला जुला करके 24 मठ हैं, लेकिन क्वेश्चन ये नहीं बनता। भारत में पूछा जाता है कि हमारे मेजर मठ कितने हैं, मेजर मठ कितने हैं, तो हमारे जो मेजर मठ हैं वो केवल चार हैं। ठीक है, चारों मेजर मठ के नाम आपको लास्ट में बताऊंगा। आज ही क्लास है तो इस क्लास में रखे हुए हैं मैंने, एंड में कुछ थ्योरी वाला पोर्शन है तो उसके अंदर आपके सारे के सारे चार मठों का विवरण है कि कौन सा मठ जो मतलब हमारे जो ये मठ है, मठ है ये वेद से रिलेट है, तो कौन सा मठ कौन से वेद के अनुसार है, कौन सा ऋग्वेद में है, कौन सा यजुर्वेद में है, कौन सा अर्थवेद में है, वो सारी की सारी चीजें मैं बताऊंगा एंड में। चार मठ है हमारे मेजर। ओके, तो यहां पर आप लोगों का जो आंसर आ जाएगा दोस्तों, क्या आंसर बनेगा? बिल्कुल सही जवाब है आपका। ठीक है, तो आंसर जो बनेगा रामेश्वरम बनेगा। क्या बनेगा? रामेश्वरम बनेगा, तमिलनाडु। ठीक है, तो श्रृंगेरी मठ किस स्थान पर है जिसे शंकराचार्य ने स्थापित किया था? तो श्रृंगेरी मठ जो मेरे दोस्तों वो है शंकराचार्य, सभी को मालूम है कहां पर है, तो रामेश्वरम है, याद होगा। दोस्तों बहाई मंदिर का दूसरा नाम क्या है? What is the another name of Bahai temple? Lakshmi Narayan मंदिर है, सन टेम्पल है, लोटस टेम्पल है या फिर गोल्डन टेम्पल है? आंसर कर दीजिएगा फटाफट से। ठीक है, आंसर करेंगे फटाफट से जल्दी से। दोस्तों अगला क्वेश्चन, लक्ष्मी नारायण मंदिर, सन टेम्पल, लोटस टेम्पल या गोल्डन टेम्पल, बहाई मंदिर का दूसरा नाम क्या है? ठीक है, तो बहाई मंदिर का दूसरा नाम है, एक बार बता दीजिएगा फटाफट से जल्दी से। ग्यारहवां क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, तो ये मेरे दोस्तों आप लोगों का आ जाएगा। बहुत पप्पू जी सन टेम्पल का तो अभी बताया था आपको, ब्लैक पगोड़ा। ठीक है, तो दोस्तों ये आंसर बनेगा लोटस टेम्पल। क्या बनेगा? लोटस टेम्पल बनेगा। ठीक है, ये जो लोटस टेम्पल है कहां पर है? दिल्ली के अंदर है, सभी को मालूम है। ठीक है, और दोस्तों इसका दूसरा नाम क्या है? बहाई मंदिर। तो बहाई मंदिर मेरे दोस्तों लोटस टेम्पल है, याद रखेंगे। उसके बाद मेरे दोस्तों देखो ध्यान से समझेंगे, लक्ष्मी नारायण मंदिर बहुत जगह है, लेकिन कल पढ़ाया था बिरला मंदिर वाला, जो बिरला मंदिर है हमारा उसको लक्ष्मी हम क्या बोलते हैं मेरे दोस्तों, लक्ष्मी नारायण जी को डेडिकेटेडली किया हुआ है। उसके बाद सन टेम्पल अभी पढ़ा है, गोल्डन टेम्पल भी दोस्तों थोड़ी देर पहले पढ़ा है, तो इसके आंसर आप लोगों के लिए important बनेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, In which place Govardhan Math is situated with established by Shankaracharya. तो अभी हमने श्रृंगेरी मठ को पढ़ा था। कौन से मठ को पढ़ा था? श्रृंगेरी मठ को पढ़ा था। अब हम पढ़ने जा रहे हैं मेरे दोस्तों किसको? हमारे गोवर्धन मठ को। तो देखो जो मैं चारों मठ ऐसे भी पढ़ा दूंगा और आपको बता भी दूंगा कि कौन से वेद से है ये। तो जो गोवर्धन मठ है वो अब पढ़ रहे हैं, श्रृंगेरी मठ थोड़ी देर पहले पढ़ा था, तो जल्दी से बता देंगे जो गोवर्धन मठ है वो कहां पर सिचुएटेड है, कटक में, पुरी में, भुवनेश्वर में या हैदराबाद में। ठीक है, बहुत बढ़िया, इसको तो पूरा पूरा बता रहे हो आप लोग, सही बता रहे हो। ठीक है, तो ये आपको मिलेगा पुरी के अंदर। तो जो हमारा दोस्तों ये हमारा श्रृंगेरी मठ था वो कहां पर था? रामेश्वरम में था, जहां के एपीजे अब्दुल कलाम साहब थे। ठीक है, और जो हमारा मेरे दोस्तों ये गोदावरी गोवर्धन मठ है ये कहां पर है? पुरी के अंदर है। इसको आप लोगों ने ध्यान रखना है, उसको जो है आप लोगों का याद रखना है। दोस्तों हमेशा क्लास की कोशिश करना कि लाइव क्लास को देखो, ठीक है, खास करके जब प्रैक्टिस वाली क्लास चल रही हो। ठीक है, आप अगर कंटेंट वाली क्लास है उसको बाद में भी देख सकते हैं, लेकिन जब प्रैक्टिस वाली क्लास है तो उसको लाइव देखने की कोशिश करनी है आप लोगों को। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर। दोस्तों थिलई नटराजन जो टेंपल है, जो आपके थिलई नटराज हैं, temple is located in which state? तो जो थिलई नटराज है वो कहां पर है सर? ये केरल में है, उड़ीसा में है, तमिलनाडु में है, आंध्र प्रदेश में है। आंसर करेंगे फटाफट से, ठीक है, जल्दी से बताएंगे फटाफट से। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों जब भी हम बात करेंगे किसकी, हम बात करेंगे थिलई नटराजन की। ठीक है, तो ये आप लोगों को मिलेंगे कहां पर? तमिलनाडु, तमिलनाडु, तमिलनाडु। थिलई नटराज मंदिर। दोस्तों थिलई नटराज मंदिर कैसे याद रखोगे? थिलई, थिलई कैसे याद होता है? थिलई, थिलई मतलब टी, थिलई मतलब टी, नटराज मतलब एन, नटराज मतलब एन। ठीक है, तो टी एन, टी एन मतलब तमिलनाडु। ठीक है, तो थिलई नटराज मंदिर जो है वो कहां पर है? थिलई नटराज मंदिर आपको तमिलनाडु के अंदर मिलेगा। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है, important है दोस्त, मार्क कर लेंगे, काफी काफी important है। ठीक है, चलिएगा, ठीक है, आगे चलते हैं फटाफट से। दोस्तों केरल में पद्मा स्वामी टेंपल पढ़ा है, उड़ीसा के अंदर जगन्नाथ यात्रा निकलती है दोस्तों, और आंध्र प्रदेश में मल्लिका अर्जुन जो ज्योतिर्लिंग है वो मिलेगा। गोवर्धन मठ किस स्थान पर है जिसे शंकराचार्य ने स्थापित किया था? क्वेश्चन रिपीट हुआ है, बता देंगे। तो दोस्तों ये मिलेगा आपको पुरी के अंदर। ठीक है, चलिएगा। उसके बाद है मेरे दोस्तों शारदा मठ, तीसरे मठ की बात आ गई। एक हमने फिर दोस्तों पढ़ा गोवर्धन मठ, तो गोवर्धन मठ कहां था? पुरी के अंदर था। एक हमने पढ़ा श्रृंगेरी मठ, ये मठ के क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। एक श्रृंगेरी मठ मैंने पढ़ाया, तो जो श्रृंगेरी मठ था मेरे दोस्तों वो कहां पर था? रामेश्वरम में था। अब बात कर रहे हैं दोस्तों शारदा मठ की, तो ये जो शारदा मठ है जिसे शंकराचार्य ने स्थापित किया था मेरे दोस्तों भुज में, राजकोट में, द्वारका में, सूरत में। जल्दी से बता देंगे फटाफट से।
तो ये कहां पे मिलेगा आप लोगों को? तो ये मिलेगा आप लोगों को जो है कहां पर दोस्तों, ये मिलेगा आपको द्वारका, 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 ठीक है। तो जो शारदा मठ है वो किस स्थान पर है, ये मेरे दोस्तों आप लोगों का जो मिलेगा ये मिलेगा आप लोगों को द्वारका में। नोट राजकोट, ये द्वारका के अंदर है, ठीक है। कहां पर है? द्वारका के अंदर है। इसको थोड़ा सा आप लोग क्या रख लेंगे, ध्यान रख लेंगे, ये आपका काफी important भी है। ओके, चलिएगा आगे चलते हैं फटाफट से। ज्योति मठ किस स्थान पर है जिसे शंकराचार्य ने किया था? अब देखो ध्यान से, आप लोगों ने कौन कौन से मठ पढ़े? तो हमने जो पहला मठ पढ़ा था मेरे दोस्तों, हमने श्रृंगेरी मठ पढ़ा था जो कि रामेश्वरम में था, ठीक है। उसके बाद मेरे दोस्तों आप लोगों ने कौन सा मठ पढ़ा, जल्दी से बता दीजिएगा। अभी अभी हमने कौन सा मठ पढ़ा? दूसरे नंबर पे हमने पढ़ा, तीसरे नंबर पे हमने पढ़ा और चौथे नंबर पे हमने पढ़ा। मतलब चौथे नंबर पे ज्योति मठ को हम पढ़ रहे हैं। तो ये जो ज्योति मठ है ये कहां पर है? केदारनाथ, बद्रीनाथ, हरिद्वार, ऋषिकेश, ठीक है। तो एक श्रृंगेरी मठ जो आपका सबसे ज्यादा टफ था मेरे दोस्तों, वो आप लोगों को मालूम है। श्रृंगेरी मठ जो है आप लोगों का वो कहां पर है? इसमें केदारनाथ कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। सर द्वारका कहां है? गुजरात के अंदर। गोवर्धनपुरी है, बहुत बढ़िया मोनिका जी, हाँ बिल्कुल तीसरे वाला जो पढ़ा हमने गोवर्धन मठ पढ़ा, ठीक है। चलो दूसरा मठ कौन सा पढ़ा था बताओ एक बार जल्दी से, ठीक है। और चौथा मठ जो है ज्योति मठ है, ठीक है। तो गोवर्धन मठ पढ़ा है बिल्कुल, बहुत बढ़िया। शारदा मठ पढ़ा है, बहुत बढ़िया। ज्योति मठ पढ़ा है, बहुत बढ़िया। और श्रृंगेरी मठ पढ़ा है, ठीक है। चलिएगा तो यहां पर दोस्तों ये मिलेगा आप लोगों को, कहां पर मिलेगा जल्दी से बताएं, कहां पर मिलेगा जल्दी से, ठीक है। ज्योति मठ कहां पर है आप लोगों का? अगर ज्योति मठ के बारे में पूछा जाएगा एक बार ना, सभी लोग क्या करेंगे, चारों के चारों के नाम लिख देंगे, ठीक है। चारों के चारों जो है नाम लिख देंगे, जो चारों के चारों है वो नाम लिख देंगे। क्या बात है, हाँ जी आठवीं सेंचुरी में बना था ये, बहुत बढ़िया, आठवीं सेंचुरी में बना था, ठीक है। चलिए ठीक है, तो मेरे दोस्तों यहां पर आप लोगों का जो है आंसर बिल्कुल आपके सामने है, जो भद्रिक आश्रम है, जो भद्रिक आश्रम है, ठीक है, वो आप लोगों का है। चारों के चारों के नाम लिख देंगे, पूरी उड़ीसा, जल्दी, ठीक है। कोई डाउट है तो बता देंगे। चलो कौन कह रहा है शारदा मठ जो है वो कहां पे? कोलकाता में नहीं है, द्वारका वाले में, मैं द्वारका में, कोलकाता में कब पहुंच गया? हम्म, द्वारका कैसे पहुंच जाएगा? हाँ जी अनुराग जी, चारों दिशाओं के, ठीक है चलिएगा। मुंडेश्वरी मंदिर बिहार के किस जिले में है? बताओ जल्दी से भैया। मुंडेश्वरी मंदिर बिहार के किस जिले में है? मुंडेश्वरी मंदिर, आंसर कर दीजिएगा फटाफट से। मुंडेश्वरी मंदिर जो है वो बिहार के किस जिले में है? आंसर करेंगे फटाफट से। मुंडेश्वरी मंदिर सीतामढ़ी में है, कैमूर में है, गया में है, भागलपुर में है? जल्दी बताएंगे फटाफट से। क्या बात है, चारों मठ के नाम याद हो गए, लास्ट में बताऊंगा इनके वेद आपको, ठीक है दोस्तों। ये आप लोगों का कैमूर मिलेगा, कहां पर मिलेगा? कैमूर मिलेगा। चलिएगा थोड़ा सा फटाफट करते हैं। कैमूर मिलेगा। भागलपुर के अंदर आप लोगों का क्या है? टर्टल रिहेबिलिटेशन सेंटर है। राजा रानी मंदिर किस शहर में स्थित है? राजा रानी मंदिर, तो दोस्तों राजा रानी मंदिर कहां पर मिलेगा? वाराणसी में, मथुरा में, भुवनेश्वर में, गोरखपुर में। अगर हम राजा रानी मंदिर की बात करेंगे तो दोस्तों कहां मिलेगा आप लोगों को? सर भुवनेश्वर में मिलेगा राजा रानी मंदिर। कहां पे मिलेगा दोस्तों? राजा रानी मंदिर जो है वो भुवनेश्वर के अंदर मिलेगा। तो राजा रानी जो है वो भुवनेश्वर में। दोस्तों गढ़ कालिका देवी मंदिर किस शहर में है बताइएगा? गढ़ कालिका देवी मंदिर नासिक में है, मुंबई में, इंदौर में, उज्जैन में। गढ़ कालिका मंदिर कहां पर है? तो मेरे दोस्तों गढ़ कालिका मंदिर आप लोगों का कहां पर है? सर मध्य प्रदेश में है। तो ये तो वैसे ही कट जाएंगे आप लोगों के, ठीक है। तो कहां पर मिलेगा मेरे दोस्तों? आप लोगों को बिल्कुल सही आप लोग कुछ आंसर कर रहे हैं, ये मिलेगा उज्जैन में चिप्रा नदी के किनारे। कहां पर मिलेगा? उज्जैन में मिलेगा चिप्रा नदी के किनारे। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, नोट इंदौर उज्जैन के अंदर, ठीक है दोस्तों। केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड में किस नदी के किनारे है? थोड़ी देर पहले बताया था, बता दीजिएगा। केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड में किस नदी के किनारे है? तो जो हमारा केदारनाथ मंदिर है वो कौन सी नदी के किनारे है? मंदाकिनी है, अलकनंदा है, चिप्रा है, गंगा है। तो अभी तो आप लोगों को बताया था मैंने दोस्तों, जल्दी से, अलकनंदा, अलकनंदा की ट्रिब्यूटरी है वो, ठीक है मेरे दोस्तों। आंसर बन जाएगा आप लोगों का क्या? मंदाकिनी रिवर। बहुत बढ़िया, ठीक है चलिएगा आगे चलते हैं। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग गुजरात के किस शहर में है? नागेश्वर ज्योतिर्लिंग गुजरात के किस शहर में है? सोमनाथ में है, जामनगर में है, अहमदाबाद में है या गांधीनगर में है? तो मैंने कितनी बार बताया कि जब भैया नाग आता है तो जाम लग जाता है, ठीक है। तो ये आप लोगों का कहां पर होगा? जामनगर के अंदर होगा। मतलब जो आप लोगों का नागेश्वर ज्योतिर्लिंग है वो कहां पर है? तो ये मेरे दोस्तों आप लोगों का जामनगर के अंदर है। और जो सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट है उसके जो अध्यक्ष बनाए गए हैं वो नरेंद्र modi हैं। दोस्तों चतुर्भुज टेंपल कहां पर है? तो ये आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में। चतुर्भुज टेंपल के बारे में कई बार मैंने आप लोगों को पढ़ाया है। चतुर्भुज टेंपल, चतुर्भुज टेंपल ओरछा शहर के अंदर है। कौन से में है? ओरछा शहर के अंदर है। तो ये आप लोगों को मिलेगा मध्य प्रदेश के अंदर। जो ओरछा शहर है वहां पर आपको चतुर्भुज मंदिर मिलेगा, ठीक है।
आप लोग ध्यान से, एमपी पुलिस का क्वेश्चन है ये चतुर्भुज टेंपल, कि चतुर्भुज टेंपल कौन से शहर में है, ठीक है, तो ओरछा में है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड के किस नदी के किनारे पर है? तो अभी अभी हमने पढ़ा मंदाकिनी रिवर। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, वैद्यनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? जल्दी से बताएं फटाफट से, लाइक वाइक कर दो एक बार, लाइक नहीं किए। ये क्वेश्चन ntpc में आया था। हाँ हाँ बिल्कुल राहुल वर्मा जी आया होगा, आगे भी आते रहेंगे जो ये सारे के सारे हैं, ठीक है दोस्तों। वैद्यनाथ मंदिर किस राज्य में है? तो वैद्यनाथ मंदिर मैंने अभी बताया था। अगर मैं हिमाचल प्रदेश का नाम लूंगा तो वैद्यनाथ टेंपल है, लेकिन ये पूछ रहा है वैद्यनाथ, तो वैद्य, वैद्य मतलब वैद्य, वैद्य क्या करता है? झाड़ फूक करता है, तो झारखंड क्या है? झारखंड। तो वैद्य क्या करता है? झाड़ फूक करता है, तो इसलिए झारखंड बन जाएगा। उसके बाद आगे चलते हैं, श्री भ्रमरांबा मल्लिका अर्जुन मंदिर। मेरे दोस्तों श्री भ्रमरांबा मल्लिका अर्जुन मंदिर कहां पर है? तो मैंने मल्लिका अर्जुन से कई बार आप लोगों को बताया, जब भी भ्रमरांबा मल्लिका अर्जुन मंदिर की बात होगी तो दोस्तों क्या है? अंधेरा, मतलब हमें कभी भ्रम हो जाता है चीजों का अंधेरे में, अंधेरे में भ्रम नहीं हो जाता जब चीजें साफ नहीं दिखती, तो अंधेरे में हो जाता है हमें भ्रम। तो ये जो आपका भ्रमरांबा मल्लिकार्जुन है ये कहां पर है दोस्तों? ये आपका आंध्र प्रदेश के अंदर है, याद रखेंगे इस चीज को भी। चलिएगा अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, रामानाथ स्वामी मंदिर कहां पर है? रामानाथ स्वामी मंदिर थोड़ी देर पहले ही बताया था, उत्तराखंड है, असम है, तमिलनाडु है, कर्नाटक है। तो रामानाथ स्वामी मंदिर जल्दी बताइएगा। बहुत बढ़िया, रामेश्वरम भी बताया है, रामानाथ स्वामी मंदिर भी बताया है। फटाफट से एक बार रामानाथ स्वामी का मंदिर का सभी का आंसर एक साथ आ जाना चाहिए, ठीक है। तो रामानाथ स्वामी मंदिर बहुत कर्नाटक में कैसे हो जाएगा? तमिलनाडु है, तमिलनाडु में रामानाथ स्वामी टेंपल है, तमिलनाडु, ठीक है। चलिएगा उसके बाद आगे बात करेंगे तो घृणेश्वर मंदिर, थोड़ी देर पहले पढ़ाया था घृणेश्वर मंदिर। घृणेश्वर मंदिर महाराष्ट्र में किन गुफाओं के बीच है? अगर वो घृणेश्वर मंदिर को पूछेगा तो महाराष्ट्र में है, लेकिन जब गुफाओं के बारे में पूछेगा अजंता, एलोरा, एलिफेंटा, बहरोट, तो दोस्तों आंसर क्या बनेगा? एलोरा केव्स। क्या बनेगा? एलोरा केव्स। तो जो घृणेश्वर मंदिर है वो क्या है मेरे दोस्तों? एलोरा केव्स है। कहां पर? महाराष्ट्र के अंदर। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आप लोगों का जो बन जाएगा ध्यान से, श्री त्र्यंबकेश्वर मंदिर किस नदी के पास है? श्री त्र्यंबकेश्वर मंदिर जो है वो किस नदी के पास है? तो गोदावरी है, कृष्णा है, नर्मदा है, महानदी है। बताएं जल्दी से, श्री त्र्यंबकेश्वर मंदिर किस नदी के पास है? तो मेरे दोस्तों जो श्री त्र्यंबकेश्वर मंदिर है अगर पूछेंगे तो गोदावरी के पास है। कहां पर है? गोदावरी के पास है, याद रख लेंगे। बहुत बढ़िया, शानदार। मंडे को मेरे दोस्तों चाहते हो योजनाएं कराऊं मंडे को आपको 40 क्वेश्चन योजनाओं के कराऊं मंडे को, बताओ, क्योंकि कल तो वीकली टेस्ट होगा, कल इसी टाइम पर आप लोगों का 11 बजे वीकली टेस्ट होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जो आप लोगों का, और कल एक बार इवेंट को चेक कर लेंगे, हो सकता है कल वाली क्लास 11 बजे की बजाय 10 बजे हो जाए, हो सकता है कल की क्लास 11 बजे की बजाय 10 बजे हो जाए, तो उसको चेक कर लेंगे एक बार, ठीक है। और आप लोगों को अगर आ, करना है तो जल्दी से बताएंगे, मतलब 40 क्वेश्चन आपको योजनाओं के बेहतरीन वाले, ठीक है, मैं करा दूंगा मंडे को, ओके। चलिएगा, उसके बाद आगे करते हैं दोस्तों, भीमा शंकर मंदिर किस राज्य में स्थित है? जो भीमा शंकर टेंपल है, तो भीमा शंकर टेंपल आप लोग हमेशा उज्जैनी में, कहां पर? उज्जैनी, उज्जैनी कहां पर? आप लोगों का महाराष्ट्र में। ये भीमा शंकर है मेरे दोस्तों, कौन सा है? भीमा शंकर। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखिएगा। ग्यारह कल, कल के लिए दस बजे हो सकती है बस, क्योंकि वो थोड़ा सेशन लंबा हो जाता है ना, कल वीकली टेस्ट है आप लोगों का पूरा का पूरा, उसमें मैं कराऊंगा यहां पर भी, ठीक है। चलिएगा, उसके बाद आगे बात करेंगे, नागेश्वर ज्योतिर्लिंग गुजरात के किस शहर में है? नागेश्वर ज्योतिर्लिंग गुजरात के किस शहर में है? अभी बताया था जामनगर में है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सोमनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? सोमनाथ मंदिर बहुत आसान क्वेश्चन है, सोमनाथ को तो गलत करना ही नहीं है। सोमनाथ मंदिर कहां पर है? गुजरात के अंदर है, जैसा कि सभी लोग यहां पर जान ले रहे हैं, ठीक है। चलिएगा, अगला क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, फटाफट से अब हम बात करेंगे तो next की, देखिएगा अगर आपसे पूछा जाएगा महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग, थोड़ी देर पहले पढ़ाया था, बताया था आप लोगों को कि महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग या ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग दोनों के दोनों कहां पर? मध्य प्रदेश में है। महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग कौन सी नदी के किनारे है? महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग चिप्रा नदी के किनारे पर है, जो कि उज्जैन के अंदर है। कहां पर है? उज्जैन के अंदर है। उत्तराखंड के अंदर केदारनाथ बद्रीनाथ है मेरे दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अंदर काशी विश्वनाथ है, और दोस्तों तमिलनाडु के अंदर तो हम बहुत देर से काफी सारे पढ़ ही रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, ओमकारेश्वर मेरे दोस्तों कहां पर है? अभी तो बताया ओमकारेश्वर, तो ओमकारेश्वर जो मंदिर है वो नर्मदा नदी के किनारे पर है, और दोस्तों ये कहां पर है? मध्य प्रदेश में, ओम की शेप में बना हुआ है। तो ओमकारेश्वर जो है वो कहां पर है? ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग हर हर महादेव मेरे दोस्तों ये कहां पर है? ये आप लोगों का मिलेगा कहां पर? मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के किनारे। उसके बाद है दिलवाड़ा टेंपल, तो जिसका दिल बड़ा वहीं पे दिलवाड़ा टेंपल राजस्थान में मेरे दोस्तों, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, Tirupati Balaji is located in Chittor district. जो तिरुपति बालाजी है वो चित्तौड़ डिस्ट्रिक्ट में है मेरे दोस्तों, और वो आप लोगों का कहां पर? मध्य प्रदेश है, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश या फिर राजस्थान। तो चित्तौड़ जिला मेरे दोस्तों कहां पर? जब भी तिरुपति बालाजी के बारे में बात होगी ये आप लोगों का आंध्र प्रदेश है। इससे भी बेहतरीन क्या रिवीजन होगा आप लोगों का बता सकते हैं अब लोग, ठीक है।
श्री सीता रामचंद्र स्वामी टेंपल, श्री सीता रामचंद्र स्वामी टेंपल जो है वो मध्य प्रदेश है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है या फिर राजस्थान है। तो श्री सीता रामचंद्र जो है मेरे दोस्तों ये मिलेगा तेलंगाना के अंदर। कहां पे मिलेगा? तेलंगाना के अंदर मिलेगा। ये चीजें आप लोगों को क्या रखनी है, ध्यान रखनी है, important है। अगला क्वेश्चन आप लोगों का आ जाएगा, रंगानाथ स्वामी मंदिर किस राज्य में है? तो रंगानाथ स्वामी मंदिर थोड़ी देर पहले ऑप्शन में बताया था, रंगानाथ स्वामी मंदिर ऑप्शन में बताया था। तो ये मेरे दोस्तों रंगानाथ स्वामी मंदिर मिलेगा हमें, कहां पर मिलेगा? तो रंगानाथ स्वामी मंदिर मिलेगा तमिलनाडु के अंदर, याद रखेंगे, note Telangana it's Tamil Nadu. Okay चलिएगा, मीनाक्षी टेंपल थोड़ी देर पहले ऑप्शन के माध्यम से पूछा था कि मीनाक्षी टेंपल कहां पर है, तो मीनाक्षी टेंपल जल्दी से बता देंगे कहां पर है फटाफट से। तो दोस्तों ये मदुरई के अंदर है, जिसको सिटी ऑफ फेस्टिवल्स के नाम से जाना जाता है और सिटी ऑफ फोर जंक्शंस भी इसी को कहते हैं। मदुरई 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 याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे महाबलीपुरम मंदिर या शोर टेंपल, देखो ध्यान से समझेंगे, महाबलीपुरम या शोर। तो महाबलीपुरम आपको पता है, शोर भी मैंने पहले बताया हुआ है, ये कहां पर मिलेगा सर? ये तमिलनाडु के अंदर मिलेगा, महाबलीपुरम हो या शोर टेंपल हो, ठीक है। चलिएगा आगे देखो, तो अगर अरुणाचलेश्वर मंदिर कहां पर है बताना एक बार जरा जल्दी से, ये क्वेश्चन बताओ 40 नंबर, अरुणाचलेश्वर मंदिर कहां पर है? लाइक वाइक कर दो एक बार फटाफट से। अरुणाचलेश्वर मंदिर कहां पर है? अरुणाचलेश्वर मंदिर आंसर कर दो एक बार फटाफट से, अरुणाचलेश्वर मंदिर कहां पर है? तो दोस्तों ये अरुणाचलेश्वर मंदिर भी आपका कहां मिलेगा? तमिलनाडु में मिलेगा। कहां मिलेगा? तमिलनाडु में मिलेगा, ठीक है, तमिलनाडु ही मिलेगा बिल्कुल। चलिएगा आगे चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर। अब देखिएगा ये 40 क्वेश्चन हो गए हैं, अब बाद में आएंगे, कुछ चीजें हैं जो अभी तक हमने पढ़ा उसको रिवाइज कर लो। दोस्तों केदारनाथ टेंपल कहां पर लोकेटेड है? केदारनाथ टेंपल मेरे दोस्तों हमारा उत्तराखंड के अंदर लोकेटेड है, और अगर वो नदी पूछेगा तो मंदाकिनी रिवर है। कौन सी रिवर है? मंदाकिनी रिवर है। दोस्तों यहां से आ जाएगा मंदाकिनी अलकनंदा नदी एक सहायक नदी है, मतलब जो मंदाकिनी है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है अगर पूछ लेगा तो आप लोग बता दोगे अलकनंदा की ट्रिब्यूटरी है, अलकनंदा की सहायक नदी है। दोस्तों यहां पे छोटे चार धाम का जिक्र हम बार बार करते हैं, तो मैं क्या बोलता हूं, कब गया, कब गया छोटा चार धाम? केदारनाथ है, बद्रीनाथ है, गंगोत्री है, यमुनोत्री है। ये छोटा चार धाम है, केदारनाथ, बद्रीनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, छोटा चार धाम है, इसके बारे में जरूर याद रखेंगे। उसके बाद बड़ा चार धाम मेरे दोस्तों, तो बड़ा चार धाम क्या है आप लोगों का? पुरी तीर्थ है, रामेश्वरम है, या फिर द्वारका है, या फिर आप लोगों का बद्रीनाथ है। तो जल्दी से बता देंगे, जो आपका बड़ा चार धाम है वो पुरी है, आपका रामेश्वरम है, द्वारका है और बद्रीनाथ है। ये हमारा बड़ा चार धाम है। अच्छा, छोटे चार धाम का और बड़े चार धाम का कॉमन क्या है? बद्रीनाथ। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है, important आप लोगों का बन जाएगा।
अगले क्वेश्चन पे बात करेंगे तो यहां पर देखिएगा काशी विश्वनाथ मंदिर, मैंने बताया ना काशी विश्वनाथ मंदिर, तो दर्शन भी करेंगे आज हम लोग, ठीक है। तो ये मेरे दोस्तों है उत्तर प्रदेश, काशी विश्वनाथ मंदिर है, लोकेटेड इन वाराणसी, और महारानी अहिल्याबाई होलकर ने इसका मेरे दोस्तों पुनर्निर्माण करवाया था। जो हमारी महारानी अहिल्याबाई होलकर थी इंदौर की, उन्होंने इसका पुनर्निर्माण करवाया था काशी विश्वनाथ टेंपल का। दोस्तों वैद्यनाथ टेंपल जिसकी हमने बात की थी अभी झारखंड में, ठीक है, तो जब झारखंड वगैरह का पेपर होता है तो देवघर याद रखेंगे, तो झारखंड देवघर में है वैद्यनाथ मंदिर, ऐसा दिखता है, यही हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। अब मेरे दोस्तों हम इसको क्या कर रहे हैं, अब इसको एक बार हम इसको रिवाइज कर ले रहे हैं। श्री अगर आपसे पूछा जाएगा भ्रामरंबा मल्लिका अर्जुन, तो थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, और बोला जाता है श्री सैलम टेंपल। तो कल जब हमने पढ़ा था तो कल हमने इसका नाम पढ़ा था श्री सैलम टेंपल, आज हमने इसको पढ़ा श्री भ्रामरंबा मल्लिकार्जुन, ताकि आपको भ्रम ना रहे कि कौन सा मंदिर है। तो दोनों के दोनों आपके हो गई है, तो ये दोनों एक ही है, और जो कि कहां पर है, आंध्र प्रदेश के अंदर है। ये चीजें आप लोगों को ध्यान में रखनी है, important है। देवघर हम गए हैं, बहुत बढ़िया रजनी कुमारी जी, ठीक है, चलिएगा आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। रंगानाथ स्वामी टेंपल कहां पर है? तमिलनाडु के अंदर है। रंगानाथ स्वामी बताया था, कुछ इस तरह का दिखाई देता है, कुछ इस तरह से रंगानाथ स्वामी का स्ट्रक्चर है। दोस्तों घृणेश्वर मंदिर देखिएगा, घृणेश्वर मंदिर अलोरा नदी के, अलोरा केव के पास है महाराष्ट्र में। तो अलोरा की गुफा के पास में कौन सा मिलेगा? घृणेश्वर टेंपल मिलेगा। अभी MCQ के माध्यम से हमने पढ़ा था, ठीक है, अभी MCQ के माध्यम से हमने पढ़ा था, जो हमने कौन सा मेरे दोस्तों घृणेश्वर मंदिर, ठीक है। चलिएगा आगे बात करते हैं श्री त्र्यंबकेश्वर। तो जो त्र्यंबकेश्वर है मेरे दोस्तों गोदावरी नदी के किनारे है, बताया था आप लोगों को गोदावरी नदी, और ये आप लोगों का कहां पर है त्र्यंबकेश्वर, ये भी महाराष्ट्र है, ध्यान रखिएगा। बहुत बढ़िया, शानदार है। चलिएगा, सब जगह जाना है बिल्कुल, ठीक है। तो ये आप लोगों का important है। आगे चलते हैं दोस्तों, भीमा शंकर मंदिर महाराष्ट्र में है, बताया था। और भीमा रिवर का जो ओरिजिन हुआ है वो किससे हुआ है मेरे दोस्तों? कृष्णा से। ये एक अलग से क्वेश्चन है जो पूछा जाता है। जो आप लोगों का भीमा शंकर मंदिर है वो कहां पर है? भीमा बांध भी पढ़ा होगा महाराष्ट्र में। और भीमा रिवर का जो ओरिजिन किससे होता है? कृष्णा नदी से मेरे दोस्तों उसका ओरिजिन होता है। चलिएगा, ये सारी की सारी चीजें हैं। ओके, चले फिर आगे, क्या बात है। अगला नागेश्वर ज्योतिर्लिंग गुजरात में, जामनगर में बताया था आप लोगों को, याद होगा। सोमनाथ मंदिर गुजरात में, इस पे भी MCQ आपका बनाया मैंने। दोस्तों महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग उज्जैन के अंदर है, बताया नहीं था महाकालेश्वर उज्जैन में है, थोड़ी देर पहले जब बता रहा था। तो situated on the side of holy river Chipra, तो चिप्रा मेरे दोस्तों कुंभ मेला याद आ गया होगा आप लोगों को। तो चिप्रा नदी के किनारे बसा शहर उज्जैन है, जहां पर महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग भी देखने को मिलता है।
चलिएगा, ठीक है। तो देखो पहले मैंने MCQ भी करा दिए, ये थ्योरी भी आपको करा दी इसकी कहां से क्या क्या है, दर्शन भी करा दिए और क्या चीजें चाहिए, ठीक है। लेकिन जिस हिसाब से आज टेम्पल मैंने आपको कराए हैं उस हिसाब से लाइक टेम्पल पे कम आए हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो दोस्तों, ओमकारेश्वर टेम्पल जो है वो मध्य प्रदेश है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद सोमनाथ मंदिर जो है वो गिर सोमनाथ है, ठीक है। यहां पर देखिएगा, अगर मैं बात करूं ना, देखो एक चीज है, देखो ध्यान से, पता है क्या हमारे उसमें अगर हम बात करेंगे इसमें जो है अश्वनी कुमार शुरू से देखते दोस्त, अश्वनी कुमार एक वर्ड होता है मेरे दोस्त, एक वर्ड होता है अपडेशन, ठीक है। हमारे अश्वनी कुमार जी कह रहे हैं कि लगता है ये पुरानी वाली ही pdf है, तो मेरे दोस्त अगर आपने पुरानी वाली भी पढ़ी होगी ना तो पुरानी वाली भी देखना और ये भी देखना, और उसमें एक वर्ड आता है, बड़ा प्यारा सा वर्ड होता है अपडेट, तो बस उसी में दोस्त अपडेट की जाती हैं चीजें, ठीक है। तो देख सकते हैं आप उस पुरानी pdf को, पुरानी क्लास को भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चीजें यहां वाली मिलेंगी लेकिन इस क्लास में ज्यादा मिलेंगी, तभी तो एक वर्ड बना है अपडेट, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हैं, ओके। चलिएगा, तो इसमें कोई डाउट है आपको तो मुझे बता सकते हैं, ठीक है। चलिएगा, ओके। आगे तो सोमनाथ मंदिर है, गिर सोमनाथ में है, सभी को मालूम है, ठीक है। द्वारकाधीश मंदिर है, गुजरात में है, ठीक है। मतलब देखो हमारे उसमें कई बार ना अंधविश्वास इस कदर है, एक बार मैं ये मंदिर की वो पढ़ा रहा था, ठीक है, तो मैंने क्या कहा, मैंने बस ऐसी मजाक में बोल दिया, मैंने मजाक में बोल दिया कि आज समझ लो जिस जिसका लाइक आ गया मंदिर वाली वीडियो पे तो भगवान का आशीर्वाद जो है वो साथ रहेगा, ठीक है। और उसमें क्या होगा कि भाई पेपर में सिलेक्शन हो जाएगा। उस वीडियो पे आज तक हाईएस्ट लाइक है, ये लगा लो। तो ये मतलब इस तरह का अंधविश्वास भी ना हो, पढ़ाई करिएगा, बड़ी अच्छी बात है, चीजें पसंद आए तो लाइक करो, नहीं आए तो मत करो, ठीक है। लेकिन ऐसा भी हो जाता है, ठीक है। तो मैं तब से ये बात बोलता नहीं हूं, ठीक है, अदरवाइज मैं चाहता भी इस पे 500 लाइक करवा लेता, ठीक है, लेकिन ये सब चीजें बेकार की हैं, ठीक है। आगे चलते हैं फटाफट से। उसके बाद है ओके, उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करेंगे आ, मेरे दोस्त जो सानू सिंह है, देखो एक और हमारे अभी फंसे हैं सानू सिंह। सानू मेरे दोस्त मुझे बताना कि ईयरफोन अभी निकालने कानों से या अभी अभी आए हो, बताना एक बार, सानू अभी आए हो कि ईयरफोन अभी अभी निकाले हैं कानों से, ठीक है। मेरे दोस्तों द्वारकाधीश मंदिर गुजरात में है, ठीक है। दिलवाड़ा टेम्पल राजस्थान में, माउंट आबू, माउंट आबू राजस्थान में दिलवाड़ा टेम्पल कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है। चलिएगा उसके बाद है आगे हम बात करते हैं, तो देखिएगा अभी आपके मठ भी तो रह रहे हैं ना, चारों चारों मठ भी तो बताने हैं। केदारनाथ बद्रीनाथ उत्तराखंड के अंदर है, सभी को मालूम है। तिरुपति मेरे दोस्तों चित्तौड़ डिस्ट्रिक्ट में, यही तो क्वेश्चन, यही पहले थ्योरेटिकल बनाया था, उसके बाद उसके MCQ बने थे। दोस्तों श्री सीता रामचंद्र स्वामी टेम्पल तेलंगाना है, अभी अभी आप लोगों को पढ़ाया था, ध्यान रखेंगे। उसके बाद दोस्तों श्री राम जो श्री रंगनाथ स्वामी टेम्पल है ये कहां? तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु के अंदर है, पढ़ा दिया था बिल्कुल। ये जस्ट एक मैं आपको रिवीजन के तौर पे बता रहा हूं। मीनाक्षी टेम्पल मदुरई कुछ इस तरह का दिखाई देता है, बड़ा भव्य मंदिर है, ठीक है, चलिएगा। उसके बाद महाबलीपुरम या शोर टेम्पल जो तमिलनाडु है, जो लास्ट क्वेश्चन था हमारा, ठीक है, चलिएगा मेरे दोस्तों। अरुणाचलेश्वर टेम्पल को जिसको अन्नामलाई यार भी कहते हैं, क्या कहते हैं? अन्नामलाई यार। तो अगर ये अन्नामलाई यार के नाम से पूछा जाता है तो आप बड़ा इजीली कर देते हो, लेकिन अगर ये अरुणाचलेश्वर के नाम से पूछा जाता है और अरुणाचल प्रदेश ऑप्शन में मिल जाए तो फिर तो क्या ही कहने, गलत करने का मतलब जो रेट होता है गलत करने का वो हंड्रेड परसेंट से ऊपर निकल जाता है आप लोगों का। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ये सारी की सारी चीजें आप लोगों को जो important है बनानी है, ठीक है। चलो उसके बाद है अगर हम बात करें बृहदेश्वर टेम्पल तमिलनाडु में है, थोड़ी देर पहले पढ़ा। देखो हमेशा कंफ्यूजन होता है, एक होता है बृहदेश्वर टेम्पल, एक होता है घृणेश्वर टेम्पल। तो दोस्तों जो घृणेश्वर टेम्पल है वो महाराष्ट्र है, घृणेश्वर टेम्पल है महाराष्ट्र में, और बृहदेश्वर टेम्पल कहां पर है? तमिलनाडु के अंदर है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिएगा आगे है दोस्तों यहां पर महाबलीपुरम शोर टेम्पल, ये हो चुका है हमारा। दोस्तों खजुराहो टेम्पल जो यूनेस्को की हेरिटेज साइट भी है, सांची स्तूपा भीमबेटका केव्स, ठीक है। तो चाहे सांची स्तूपा पूछे आप मध्य प्रदेश लगाओगे, भीमबेटका पूछेगा मध्य प्रदेश लगाओगे, और खजुराहो टेम्पल पूछेगा तब भी आप क्या लगाओगे, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, देखो दोस्तों आज मैं कुछ योजनाएं जो है वो एक बजे अनअकैडमी ऐप पे भी करवाऊंगा और उससे डिफरेंट योजनाएं मंडे को यहां पे भी कराऊंगा। तो अनअकैडमी ऐप पे भी आज योजनाओं का ही टेस्ट लूंगा Static GK में, और जो आपका क्या कहते हैं हमारा मंडे को सेशन होगा यहां पर उसमें भी योजनाएं ही कराऊंगा, ठीक है। चलिएगा आगे चले फटाफट से। चतुर्भुज टेम्पल बताया था ना, ओरछा में है चतुर्भुज टेम्पल, तो देखिएगा ये ओरछा मध्य प्रदेश में है। मतलब ऐसा नहीं है कि कुछ भी पहले इसको वन लाइनर की फॉर्मेट में किया था, फिर जो जो MCQ बन सकते थे, ये सभी की सभी चीजें जो हमारा पिछला एक साल है, तो पिछले एक साल में जो भी आर्ट एंड कल्चर वाला पोर्शन है मेरे दोस्तों, आर्ट एंड कल्चर वाला पोर्शन जो पिछले एक साल का है, उसी से सारी चीजें आप लोगों की मैंने ली है ये, ठीक है। उसके बाद मेरे दोस्तों अब ये चार मठ हैं जो मठ मैं आपको बता रहा था। देखो मैंने बताया गोवर्धन मठ, तो गोवर्धन मठ कहां पे बताया था? उड़ीसा में बताया था, पुरी में बताया था। ये मेरे दोस्तों ऋग्वेद से रिलेट है। किससे है? ऋग्वेद से रिलेट करता है। जो गोवर्धन मठ है मेरे दोस्तों ये किससे रिलेट करता है? ऋग्वेद से रिलेट करता है, याद रखेंगे। दोस्तों अगर हम बोलेंगे क्या, ये जो आप लोगों का शारदा पीठम, जिसको हम शारदा मठ के नाम से जान रहे थे मेरे दोस्तों, ये कहां पे है? कर्नाटक में है। और इसका मेरे दोस्तों क्या है? ये यजुर्वेद से है। किससे है दोस्तों? यजुर्वेद से है। ओके, उसके बाद द्वारका पीठ मेरे दोस्तों, द्वारका पीठ कहां पर है? गुजरात में है, जो कि सामवेद में है मेरे दोस्तों, सामवेद में, याद करा दूंगा, अभी करा दूंगा, ठीक है, सामवेद में है। दोस्तों अगर हम बात करेंगे ज्योति मठ, तो ज्योति मठ मेरे दोस्तों ये उत्तराखंड में है, और ये कहां पर है आप लोगों का? अर्थवेद है, अर्थवेद है, अर्थवेद है, ध्यान रखेंगे।
आप लोगों को याद रखना है जो हमारी द्वारका है वो किसकी नगरी मेरे दोस्तों? द्वारका जो नगरी है किसकी नगरी? श्री कृष्ण की नगरी। तो वही द्वारका और वही मेरे दोस्तों सामवेद। द्वारका श्याम, श्याम मतलब श्याम, ठीक है, श्याम मतलब श्री कृष्ण, ठीक है। तो द्वारका जो है द्वारका पीठ मेरे दोस्तों कौन? द्वारका पीठ सामवेद आप लोगों का एक वेद आप लोगों को याद हो गया है, एक वेद आप लोगों को याद हो गया है। कोई डाउट है तो बता दीजिएगा, ठीक है, चलिएगा। ओके, कृष्णा कृष्णा कृष्णा, बहुत बढ़िया, ठीक है। उसके बाद है अगर हम बात करेंगे दोस्तों गोवर्धन मठ, तो गोवर्धन मठ ऋग्वेद, गोवर्धन मठ ऋग्वेद है, और जो हमारा ज्योतिर्मठ है वो किससे? अर्थवेद से है, ध्यान रखेंगे। चलिएगा, ठीक है, कोई डाउट इसके अंदर बताएंगे। अब मेरा एक क्वेश्चन आप लोगों से बनेगा, एक क्वेश्चन क्या बनेगा, मैंने एक चीज पढ़ाई थी श्रृंगेरी, जो आपका श्रृंगेरी मठ ना पढ़ाया था मैंने आपको, श्रृंगेरी मठ जो पढ़ाया था मैंने आपको मेरे दोस्तों, वो कौन सा मठ है, कहां पर है, उसके बारे में आज का होमवर्क है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और होमवर्क दोस्तों एक ये है आपका, जो बृहदेश्वर टेंपल है ये कहां पर है, पढ़ा दिया है, बृहदेश्वर टेंपल कहां पर है ये भी होमवर्क है। और ये आप लोगों की शाम को क्लास होगी 9 बजे, तो 9 बजे शार्प आ जाइएगा। मैराथन का इवेंट लगा हुआ है, शेयर कर देंगे, लाइक भी कर देंगे, तो यहां पर आप लोगों को जो सारी की सारी चीजें, ठीक है। और ये जो एक भ्रम नाम की चीज यहां पे लगी हुई है, इस पर ध्यान नहीं देंगे, ये भ्रम लगा हुआ है, ये pdf नहीं, ये भ्रम है, ठीक है, चलिएगा। तो ये सारा का सारा था दोस्तों। अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर अनअकैडमी पे मुझे आप फॉलो कर सकते हैं Gaurav Chaudhary के नाम से, जहां पर आपकी क्लास जो है वो 1 बजे मैं लूंगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये Subscription का प्लान है, GC10 कोड आपका अपना कोड है, यूज कर सकते हैं कहीं भी, ठीक है। और आप लोगों को जो है थैंक यू सो मच है। क्लास कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो जरूर बताएंगे। 9 बजे रात को मैराथन है, अपना फीडबैक जो है जरूर देंगे, अपने टॉपिक्स जो भी आप करना चाहते हैं उसको जरूर करेंगे। और एक बहुत तगड़ी हिदायत है मेरे साथियों के लिए, उन सभी साथियों के लिए एक हिदायत है जो बीच में आके सीधे क्वेश्चन दागते हैं, तो वो थोड़ा सा बच के ना, शुरू में आए, ठीक है, शुरू में आए, आराम से सारी बातों को सुने, आपकी हर बात का जवाब मेरे हर बात में होता है, ठीक है। चलिएगा, मोस्ट वेलकम राहुल वर्मा, विशाल सैनी, 9 बजे मैराथन है, ठीक है। अच्छा, एपेक ओपेक का तो देखो, एपेक और ओपेक के बारे में पूछ रहे हैं, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक रीजन है, और ओपेक जो है तेल वाली कंट्री है, ऑर्गेनाइजेशन पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज। और कुछ पूछना बताएं।
आ, क्या कहते हैं, जस्ट ब्रेकिंग, इसको मैं डिटेल में डिस्कशन कर दूंगा, लेकिन अभी के लिए इतना बता दो कि जो ये है उस वेद में नहीं बने थे, ये उन वेदों के आधार पे बने हैं बाद में, उन वेदों के आधार पे बने हैं बाद में। आ, शेफाली प्रभा मुझे मैसेज कर देंगे, उसमें मेरे नाम पर जाएंगे, जो टेलीग्राम है मेरे नाम पर जाएंगे, नाम पर जाने पर क्लिक करोगे ना तो मैसेज मुझे आ जाएगा, तो मेरे पे मेरे को मैसेज कर देंगे, ठीक है। चलिएगा। हाँ, आज इकोनॉमिक्स की क्लास शाम को नहीं होगी क्योंकि आज मैराथन क्लास है ना, चलिएगा, ठीक है। हाँ समझी ना आप जस्ट ब्रेकिंग जी, मतलब ऐसा नहीं कि उस वेद में सब में जाके बनवा रहे थे, ठीक है, उनके आधार पे चारों है ये, ठीक है। चलो चलते हैं फिर, ठीक है भाई। गिरिराज किशोर, एक बार में एक चीज होगी कि रोज होगी? एक बार में एक ही चीज होगी ना, तो प्रसिद्ध शहर का भी नंबर आ जाएगा, ठीक है। अब मुझे एक बात बता दो गिरिराज मेरे दोस्त, थोड़ा सा जब एक बार में एक चीज ही होगी तो अब एक ही तो हो सकता था आज, एक कल को हो जाएगा, एक परसों को हो जाएगा, तो नंबर शहर का भी आ जाएगा। टेंशन क्यों लेते हो? संदीप कुमार pdf वाले दूर रहे मेरे दोस्त, नोट्स वाले ध्यान रखें, ठीक है। चलो tata bye bye, take care, जय हिंद जय भारत। लाइक कर देना।